ओके, तो हम क्या करते हैं, कल जब जैसे हमने जीबीपी एयूडी का एनालिसिस किया एंड वो डॉट टू डॉट वैसे काम कर रहा है, वैसे हम गोल्ड का एनालिसिस करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जब एनालिसिस करते हैं तो एक बेसिक हर किसी को भी एनालिसिस करते हैं, सबसे पहले कहाँ जाना चाहिए हमें, कौन से टाइम फ्रेम में जाना चाहिए?
मंथली।
मंथली में।
मंथली में।
मंथली में। और अगर कोई भी इंडिकेटर चार्ट पे लगा हुआ तो क्या कर देना चाहिए?
रिमूव।
रिमूव कर देना। चार्ट नीट एंड क्लीन होना चाहिए, जैसे मेरा दिख रहा है वैसा चार्ट आपका नीट एंड क्लीन होना चाहिए। और उसके बाद आपको इजीली पता चल जाएगा कि गोल्ड क्या करने वाला है। एंड इवन आपको 21 अगस्त को मैंने बोला था 1884 के नीचे अगर क्लोजिंग आ जाए डेली की तो 1820 का टारगेट आएगा, तो वो टारगेट आया 1810 के आसपास आया। ठीक है, वो वाली बात अभी छोड़ देते हैं, पब्लिक वाले ग्रुप में बताया था। मंथली के अकॉर्डिंग अगर आप ओवरऑल स्ट्रक्चर देखोगे, आप थोड़ा सा अगर जूम आउट करोगे तो गोल्ड का लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चर तो पॉजिटिव ही रहता है। गोल्ड का इन्वेस्टमेंट तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना, दिख रहा है। अगर आप पोजिशनली गोल्ड को फिजिकली बाय करके रखते हैं या फिर आप एज ए इलेक्ट्रॉनिक बाय करके रखते हैं ETF में, तो क्या इश्यू है? गोल्ड में तो पैसा बनेगा ना, बनेगा या नहीं बनेगा?
जी सर।
ठीक है, बट हमेशा रिटेल ट्रेडर को नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? अब रिटेल ट्रेडर पता लगे यहाँ बाई करके बैठा है, ठीक है, जैसे 2011 आपका 2011 था और उसके बाद आधा हो गया यहाँ पे, है ना। अब उसका टाइम निकल गया 2011 से लेकर उसको 2023 हो गया, मुझे तो लगता नहीं उसको कुछ मिला गोल्ड में अभी तक, दिख रहा है। तो इस तरीके से अगर रिटेल ट्रेडर करेगा तो भी उसको पैसा नहीं मिलेगा। तो ट्रेडिंग जो होती है टॉप डाउन अप्रोच को पता करके सही प्राइस पे, सही भाव पे अगर जब आप प्राइस को बाय करोगे, सही लोकेशन पे करोगे एंड होल्ड करोगे, तो आपका टाइम भी सेविंग होगा और आपको रिटर्न भी मिलेगा। हर कहीं मुंह उठा के बाय नहीं करना है, कोई भी इंडिकेटर बोल दे, कोई कुछ भी बोल दे, अपना ओन एनालिसिस होना चाहिए। समझ में आ रहा है मेरी बात मैं क्या कर रहा हूँ? ये हो सकता है कि किसी ने यहाँ बाय कर लिया हो, ठीक है, मान लीजिए किसी को 1 लाख का बाई करना हो तो उसने 20,000 का यहाँ बाई कर लिया, तो उसके बाद 80,000 का यहाँ बाई कर लिया, तो वो प्रॉफिटेबल है, वो ट्रेड मैनेजमेंट में कहलाता है। कहने का मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट पे सारी क्वांटिटी बाई मत करो, चाहे आप पोजिशनल ट्रेड करो, चाहे आप स्विंग ट्रेड करो, चाहे आप डे ट्रेड करो, आपको हमेशा 80 to 90% capital आपका होल्ड होना चाहिए। इतना क्लियर है? ठीक है, ये वाली बात हम छोड़ देते हैं, हम गोल्ड का एनालिसिस करते हैं। गोल्ड अगर आपका रिसेंटली अगर आप देखोगे, आपका जुलाई 2020 से लेकर के अभी क्या चल रहा है, अक्टूबर है ना,
जी सर।
अक्टूबर चल रहा है, मतलब मेरा बर्थडे आने वाला है 20 अक्टूबर को, अब नहीं बताऊंगा किसी को,
<laughs>
ठीक है।
तो जुलाई से लेकर के अक्टूबर मीन्स ऑलमोस्ट कितने हो गए, 3 साल से ज्यादा का टाइम पीरियड है। तो 3 साल से गोल्ड को अगर देखोगे तो मैं हमेशा क्लोजिंग बेसिस को मानता हूं। तो आपका इसकी हाईएस्ट क्लोजिंग अगर देखोगे तो जुलाई के अंदर थी 2020 के अंदर। ध्यान से देखिए क्योंकि मैं पूरा डीप एनालिसिस करता हूं। एंड इसकी लोअर साइड अगर क्लोजिंग थी वो आपकी 1631 के नियर बाई थी। तो ऊपर वाले जितने भी एरियाज है वो सप्लाई है गोल्ड के लिए। क्या है, इसमें बहुत सारे उतार चढ़ाव आए, यूक्रेन वाला भी क्राइसिस है, अभी इसराइल और फिलिस्तीन वाला भी है आ रहा है। तो मार्केट हर चीज को डिस्काउंट करता है, वो सब पहले से प्री प्लान होता है। तो नीचे वाला एरिया क्या है, डिमांड है। तो आपका मोर देन 3 ईयर्स से गोल्ड एक रेंज के अंदर, नीचे की साइड 1631, ऊपर की साइड 1985 से लेकर के 2100 का मीन्स एक रेंज है, उस रेंज के अंदर ही गोल्ड 400-500 पॉइंट का है, उसके अंदर ही घूम रहा है। ठीक है, ये तो बात होगी हम कि एक पोजिशनल ट्रेड करेंगे तो चलो ठीक है, हम बॉटम पे बाई कर लिया तो आपको पैसा मिल जाएगा, टॉप पे हमें गोल्ड को बाई करना नहीं है, मैं हमेशा से मना किया हुआ अभी। ओके, अब दूसरी बात क्या है कि हमें स्विंग ट्रेड करना, डे ट्रेड करना हम कैसे करेंगे। ठीक है, मंथली का एनालिसिस तो हमें समझ गए कि लॉन्ग टर्म में हमें क्या करना है। लॉन्ग टर्म में हम यहाँ करेंगे, लॉन्ग टर्म में ये तो यहाँ करेंगे, या फिर यहीं पे अगर फॉलो अप होने लग जाए, ये जो जोन है मंथली का, यहाँ फॉलो अप होने लग जाए तो यहाँ कर लेंगे, तो कोई इश्यू नहीं। ये बाइंग जोन था ही मंथली का, because of अगर मंथली के अगर आप देखोगे यहाँ तो एक्सेप्शनल मार्किंग थी ना, ये वाली जो थी एक एक्सेप्शनल मार्किंग थी, और यहाँ पे एक डिमांड भी क्रिएट हुई थी। मींस प्राइस ऊपर जा रहा था, एक रेड कैंडल बना और बायर्स ने प्राइस को थोड़ा ऊपर क्लोज किया और इमीडिएटली एक ग्रीन कैंडल बन गई। तो कहने का मतलब ये जोन एक बाइंग जोन है और इस जोन से इमीडिएटली प्राइस रिएक्ट हुआ है, तो ये बाइंग जोन था, यहाँ से तो बाई करना ही करना था। And exact dot to dot level होता है वो रीएडजस्ट करने के बाद आता है। मंथली के अंदर आपका साइडवेज एक रेंज है, इतना समझ में आता है सभी को?
Yes sir.
Okay,
Yes sir.
Yes sir.
then जब हम मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करते हैं तो लोअर टाइम फ्रेम में प्राइस को कन्वर्ट करते हैं, फिर हम थोड़ा सा डीप एनालिसिस करते हैं।
Yes sir.
Then weekly में हम जाएंगे तो वीकली टाइम फ्रेम में हम देखेंगे तो वही जो आपको ऊपर की साइड सप्लाई दिख रही थी मंथली के अंदर, यही आपका रिवर्सल ट्रेडिंग होती है। इसके ऊपर डीप एक क्लास करूंगा आपको मैं एजुकेशन की, कि आपका क्लोजिंग के ऊपर जो आपको लोअर टाइम फ्रेम में कैंडल्स ब्रेकआउट दिखती है, ठीक है, वो एक्चुअली ब्रेकआउट नहीं होता, वो फेक आउट होता है। इसके ऊपर रिवर्सल ट्रेडिंग के ऊपर एक क्लास करेंगे आपकी सेपरेट। तो आपका वीकली के अंदर ऊपर की साइड सप्लाई है आ रही है एंड नीचे की साइड डिमांड है। फर्स्ट डिमांड तो ये था, वीकली के अंदर आपको डिमांड दिख गया, देखा जाए तो आपकी डिमांड ये नहीं, वीकली के अंदर देखोगे तो ये दिखता है, दिखता है ना,
Yes sir.
ये दिखता है। बट आप डिमांड एंड सप्लाई के अकॉर्डिंग री एडजस्ट करोगे तो swing trade and day trade कैसे करें वो समझ में आ जाएगा। Then इसी चीज को आप डेली टाइम फ्रेम में चले जाइए, और डेली टाइम फ्रेम में चले जाओगे तो आपको डॉट टू डॉट आपको एक रिफाइंड लेवल आ गया यहाँ पे।
समझ में आया? कहने का मतलब जिस लेवल से 1806 से लेकर के 1815 का एक ऐसा लेवल था गोल्ड का, जहां से गोल्ड ने, इसका हाई कितना है 2021 का, एक बहुत बड़ा मूवमेंट दिया यहां से लेकर यहां तक। तो यहां पे काफी ऑर्डर की पेंडेंसी रही है, क्या रही है? अगर इतना मूवमेंट दिया तो ये मान के चलो इसका आधा तो आना, मतलब नियरेस्ट जो सप्लाई है वहां तक तो गोल्ड का जाना तय है। समझ में आ रही इतनी बात? यहां तक गोल्ड का जाना तय है, क्लियर है? तो इसने डॉट टू डॉट आपका प्राइस आया, ठीक है। अब प्राइस आके देखो क्या होता है, आपका ये प्योर जोन था, इस जोन का अब ध्यान से आप समझना होता क्या है, रिटेल ट्रेडर कैसे ट्रैप होता है। इस जोन का आप बाई करके नीचे का ऐसा लगते हो, कहने का मतलब आपका ऐसा बिलो 1800 होना चाहिए, क्योंकि ये ट्रैप लेवल होता है। समझ में आ रहा है मेरी बात?
Yes sir.
अब डेली कैंडल में देखिए, डेली कैंडल में 1 2 3 4 टाइम्स प्राइस ने लोज ब्रेक किए ना। तो जिसको नॉलेज नहीं है मार्केट के अंदर, लैक ऑफ नॉलेज की वजह से पूरी एजुकेशन नहीं है, उसके सारे ऐसा लगे कि अब ऊपर जाएगा, अब बाई कर लो, अब ऊपर जाएगा, अब बाई कर लो, बट ऐसा नहीं होता। जो आपका प्रॉपर एक डिमांड जोन होता है उससे जो टोलरेंस लिमिट आपका थोड़ा सा बफर लगा करके, मीन्स आपका ट्रेप लेवल का एसएल होता है, उससे एटलीस्ट 0.20 अगर स्विंग से पोजीशन करते हैं तो वो आप बढ़ा देंगे थोड़ा, तो उसके नीचे का एसएल होता है। और जो आपका रेंज है, मीन्स वो टोलरेंस लिमिट है, उस रेंज में बाई करना है, वहां पे एसएल तो प्लेस नीचे का करना है, ये जो रोज लो तोड़ रहा है वो नहीं। इतना समझ में आ रहा है? ये मैं एंट्री में सिखा चुका हूँ पुराने जितने भी स्टूडेंट को, इसका पूरा डीप इतना समझ में आता है। ये जो तीनों दिन कंटिन्यूअसली लो ब्रेक किया है, ये रिटेल ट्रेडर को बाहर करने के लिए हुआ। सभी को समझ में आता है इतना?
Yes sir.
Okay. अब डेली के अंदर आपका डॉट टू डॉट एक रिफाइंड लेवल आ गया, गोल्ड ऊपर जा रहा है, ठीक है, ऊपर चला भी गया, और मैंने ये बोला भी था कि 1810 का टारगेट था, इसमें इमीडिएटली पुल बैक भी आ गया। बट इधर की साइड अगर आप देखोगे तो ये आपका गोल्ड का एक सप्लाई भी तो है डेली का, नहीं है क्या? है या नहीं है?
Yes sir.
Supply है।
तो वहीं पे रुका मार्केट और आज ऊपर जा रहा है। अब इसी चीज को हम क्या देखेंगे, 4 आवर में देखेंगे, थोड़ा सा रीएडजस्ट कर देंगे तो 4 आवर का आपका ये वाला सप्लाई जोन था, रीएडजस्ट करके कैसे मार्किंग होती थी, ऐसे, ये मार्किंग ठीक है।
Yes sir.
अब इस सप्लाई को प्राइस ने ब्रेक किया है, एंड नीचे की साइड गोल्ड का ये डिमांड है, मींस कंटिन्यूअस में अभी गोल्ड, समझ में आ रहा है? अब एक बार क्या करता हूं, आपको और ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि अब swing trading and day trading के लिए कैसे करना है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, अब आप यहां पे देखेंगे, एक तो सप्लाई ये है, ये सप्लाई टेस्ट हो चुकी है, प्राइस इसके ऊपर स्विंग्स ब्रेक कर चुका है, मींस स्ट्रेंथ है गोल्ड के अंदर ऊपर जाने की, क्लियर है?
इतना क्लियर है?
Yes sir.
कहने का मतलब आने वाले कुछ दिनों में आपको ट्रेड कैसे करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
जी सर।
एंड ऊपर की साइड नियरेस्ट अगर आप सप्लाई देखोगे, क्योंकि बहुत सारी, एक ये आपका level over the level, multiples level है, एक इससे ऊपर ये है, इससे ऊपर ये है, मल्टीपल्स है, तो ये सब रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, टूटते जाएंगे। ये वाला रिस्पेक्ट करेंगे, यहाँ पे एक बार रुकेगा 1900 के आसपास, ठीक है। ये वाली बात हम छोड़ देते हैं एक बार के लिए। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि प्राइस बिहेवियर अभी क्या कर रहा है। 4 आवर के अंदर में कुछ दिख रहा है कि डे ट्रेड कैसे करना है। अब प्राइस को अगर आप यहां पे देखोगे तो नीचे की साइड प्राइस ने एक डिमांड बनाया है, क्लियर है? एंड ऊपर की साइड 4 आवर में सप्लाई हो गया। और आप प्राइस बिहेवियर के अकॉर्डिंग देखोगे कि प्राइस यहां से लेकर के मींस एक नेगेटिव वेव है, प्राइस पूरा पुल बैक लिया ना, तो या तो इसका डीप रिट्रेसमेंट आए अच्छे से यहां तक, या फिर यहां तक, या फिर इसको ब्रेकआउट करना हो तो इस रेंज के 1800 आपका 1885 से लेकर नीचे की साइड अगर रेंज देखेंगे तो 1865 के आसपास इस रेंज में कंसोलिडेट करे। समझ में आ रहा है मेरी बात? अगर इसको ब्रेकआउट करना है तो इस रेंज में कंसोलिडेट करेगा, then breakout कर जाएगा, फिर 1900 से 1900 प्लस का टारगेट होंगे। और अगर इसको ब्रेकआउट नहीं करना, डीप रिट्रेसमेंट लेना है, तो इस रेंज का ब्रेकडाउन करके रिटेस्ट करेगा, प्राइस नीचे जाएगा, फिर ब्रेकआउट करेगा। इतनी समझ में आती है मेरी बात? Because of daily के अंदर आप देखोगे, क्योंकि हाई टाइम फ्रेम को कभी भूलना नहीं है। अगेन मैं डिलीट करता हूँ ये सब चीजें, क्योंकि अगर आपका डीप रिट्रेसमेंट देखोगे तो आपका ये है जोन, तो री अटेम्प्ट कर दे तो कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर ये री अटेम्प्ट कर दे, अगर फॉलोअप लेने आए अगेन, तो ये भी तो री अटेम्प्ट कर सकता है, कर सकता है ना या नहीं? ठीक। अब वही कहानी हम 4 आवर में फिर वापस समझते हैं। कहने का मतलब हमें हमेशा बड़े टाइम फ्रेम को ध्यान में रखना है कि प्राइस एक पुल बैक लेता है, लेकिन अभी कोई स्ट्रक्चर ब्रेकआउट नहीं हुआ है, स्ट्रक्चर ब्रेकआउट सॉरी ब्रेकडाउन नहीं हुआ। जैसे आप जाएंगे सारे डिमांड फॉलो हो रहे हैं, ठीक है, सारे डिमांड फॉलो हो रहे हैं। अब प्राइस यहाँ पे रेजिस्टेंस ले ले, क्या ले ले, रेजिस्टेंस लेके इसको ब्रेकडाउन कर दे, ठीक, क्या कर दे, ब्रेकडाउन कर दे, एंड अगेन रेजिस्टेंस ले एंड फिर ब्रेकडाउन करे, तो ये आपका स्ट्रक्चरल ब्रेकडाउन हो जाएगा, तो फिर आपका एक डीप पुल बैक आएगा। इतना समझ में आता है?
Yes sir.
Yes sir.
एक चीज और है प्राइस एक्शन के अंदर कि प्राइस यहां से जैसे ऊपर गया, नीचे आया, अगेन वापस जाए एंड फिर लो ब्रेक कर दे, ठीक है, तो इसको मैं स्ट्रक्चर ब्रेकडाउन नहीं बोलूंगा। क्यों? क्योंकि प्राइस अगर वापस ऊपर जाकर के ये लो अगर प्रोटेक्ट कर दे तो आपका ब्रेकडाउन नहीं होगा, ब्रेकआउट होगा, जो आपको जीबीपी एयूडी में कल मैंने समझाया था। अगेन मैं दिखाता हूं आपको जीबीपी। ये छोटी छोटी चीजें होती है तो ध्यान रखनी पड़ती है, और प्राइस खुद बताता ऊपर जाता नहीं जाता। पूरा एक बार ध्यान से सीखोगे, प्रैक्टिस करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है उतनी। इंडिकेटर वगैरह किसी काम के नहीं है। ये देखो, अगर मैं 15 मिनट में आपको दिखाऊं, वही समझाया था थोड़ी देर पहले, देखिए कि प्राइस देखिए, अगर आप क्योंकि वीकली एंड डेली से आपका प्राइस सपोर्ट पे था, मींस डिमांड जोन से प्राइस उठ रहा है, तो लोअर टाइम फ्रेम के रेजिस्टेंस टूटते जाएंगे। मैं हमेशा ये बोलता हूँ हाई टाइम फ्रेम का एनालिसिस काम करता है, लोअर टाइम फ्रेम का किसी काम का नहीं है। सीक्वेंस में टॉप डाउन अप्रोच के साथ एनालिसिस होता है। अब 15 मिनट में आप देखोगे, यहां पे देखिए कहां पे, ये वाला यहां से ऊपर गया ना, कल हम 11-12 बजे करीब एनालिसिस कर रहे थे, तो प्राइस का जो वेव का जो स्ट्रक्चर था, ये स्ट्रक्चर यहां पे ब्रेकडाउन होने की कोशिश करी। It is first attempt and second attempt पे नीचे क्लोज हो गया। क्लियर है कि प्राइस ऐसे गया, फिर इसके बाद नीचे क्लोज हुआ। अब उसके बाद अगर प्राइस को ब्रेकडाउन देना है तो ऊपर जाके इसके नीचे क्लोजिंग आ जाएगी। क्या आ जाएगी? इसके नीचे क्लोजिंग आ जाएगी, तो वो ब्रेकडाउन माना जाएगा एंड आप उसके रीटेस्ट पे ट्रेड कर सकते हैं, बड़ा सा टारगेट मिलेगा। क्लियर है? इतना क्लियर है?
Right. Yes, sir.
Yes sir.
ठीक है। बट यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे वीकली के अंदर ट्रेंड स्ट्रॉन्ग था, पॉजिटिव था, डेली के अंदर पॉजिटिव था, तो प्राइस ने क्या किया, ये जो लैक ऑफ नॉलेज है, जिसको पता नहीं है उसके लिए तो ये ठीक है, ये नेगेटिव हो गया, बट ऐसा हुआ नहीं। बट उसके बाद उसने लोज को प्रोटेक्ट कर लिया। मींस वीकली एंड डेली में जो मैं सजेस्ट कर रहा था, जो मैं बता रहा था कि इसका ब्रेकआउट होगा, ठीक है, तो प्राइस का ब्रेकआउट हुआ एंड रिटेस्ट हुआ और आपको ये अच्छा ट्रेड मिला। जिसने भी कल वाला वीडियो देखा उसको बहुत अच्छी एजुकेशन मिली एंड उस ट्रेड को फॉलो किया तो उसको बहुत एक अच्छा क्वालिटी वाला ट्रेड सेटअप मिला। मींस काफी यहाँ से मींस ऑलमोस्ट कैपिटल भी आपका 5-10 गुना हो गया है फॉरेक्स के अंदर, जिसने भी ट्रेड लिया है। फॉरेक्स की यही तो पावर है। ऑप्शंस ट्रेडिंग से ज्यादा अच्छा जो है वो Forex Trading है। क्यों? क्योंकि प्रीमियम डीके का कोई चांसेस नहीं है, हम फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं, मार्जिन बहुत अच्छा मिलता है। अगर आपका रिस्क मैनेजमेंट सही है, मनी मैनेजमेंट सही है, ट्रेड मैनेजमेंट सही है, तो हम और अच्छे से एजुकेशन है तो फॉरेक्स में हम बहुत ज्यादा कमा सकते हैं। और मैंने बहुत कमाया है फॉरेक्स के अंदर। इतना समझ में आता है सभी को? और एक्सनेक्स से फिलहाल इंडिया के अंदर एक्सनेक्स से बेस्ट प्लेटफॉर्म नहीं है फॉरेक्स में ट्रेडिंग के लिए।
Yes sir.
बाकी सब जो जितने चार्जेस काटते हैं और डिपॉजिट एंड विड्रॉल का इतना इश्यूज है, एक्सनेक्स में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अगेन गोल्ड का फिर डिस्कस करें, कहां पे थे हम? वही 4 आवर में थे कि 4 आवर के अंदर भाई प्राइस की रेंज पकड़ ली। आप देखोगे ना कि आपका ये सप्लाई हो गया एंड नीचे की साइड ये तो टूट चुका ना, तो नीचे की साइड क्या है, डिमांड ये है। बट ठीक है, प्राइस की ये रेंज है अभी के लिए। मोटा मोटी अगर देखेंगे तो दो रेंज है, ये और ऊपर की साइड। क्लियर है? यहां पे थोड़ा सा प्राइस क्या करेगा, कंसोलिडेट करेगा, because of अगर इस रेंज की अगर आप देखोगे 28 सितंबर के बाद अभी तक प्राइस क्लोज करके सस्टेन नहीं हुआ इस लेवल पे। मैं अलग लेवल पे मार्क कर देता हूं इसको अलग कलर से। क्लियर है? प्राइस किसी भी दिन उस लेवल पे सस्टेन नहीं हुआ। अगर कोई भी कैंडल इस लेवल के ऊपर क्लोज हो जाती है, उसी का लो प्रोटेक्ट होता है, तो गोल्ड भाग जाएगा यहीं से ही। अदरवाइज प्राइस जो है इस रेंज के अंदर कंसोलिडेट करेगा। अब थोड़ा सा डीप और समझ लेते हैं 2 आवर्स के अंदर।
तो 2 आवर्स के अंदर आप समझोगे तो क्या आ गया प्राइस का भी, फिर और रीएडजस्ट हो गया लेवल, क्या आपका है यहाँ पे फंस गया रेंज के अंदर गोल्ड या नहीं?
जी सर।
अब आप क्या कर सकते हो, अगर प्राइस इस लिस्ट के ऊपर कोई भी कैंडल, हेल्दी कैंडल क्लोज कर दे, ठीक है, तो गोल्ड नेगेटिव नहीं है, ये समझ लेना।
हाँ सर।
अगर कोई भी कैंडल क्लोज कर दे तो डिप के अंदर में प्राइस जब गिरेगा तो प्राइस एक्शन होगा, तो आप बाय कर लेना। क्लियर है? अगर इसके ऊपर कोई भी कैंडल क्लोज कर दे तो डिप के अंदर बाय कर देना, और यहाँ पे 15 मिनट के अंदर नेगेटिव प्राइस एक्शन देख करके सेल भी कर लेना। इतना समझ में आता है?
जी सर। Yes sir.
ये एक आपका type 2 means it is profit booking zone, type 2 zone. And अगर आप डेली के अकॉर्डिंग देखो तो वेव काफी डिस्टेंस ट्रेवल कर चुका है, तो प्राइस का पुल बैक आता है। और सेम अगर जो मैंने समझाया कि प्राइस जो है, देखिए ये लो भी प्रोटेक्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, ये लो भी प्रोटेक्ट हो रहा है, मींस अभी भी गोल्ड के अंदर स्ट्रेंथ है। अगेन प्राइस ऊपर जाता है, क्लोजिंग देता है, लो प्रोटेक्ट होता है, फिर तो काफी अच्छा टारगेट मिलेगा। अब अगर हाई प्रोटेक्ट होता है, प्राइस हाई प्रोटेक्ट होता है, लोज ब्रेक होता है, कंटिन्यूअसली हाई प्रोटेक्ट होता है, तो आपका एक लेवल ये है, एक लेवल ये है, एक लेवल ये है, तो अगर बीच का सेंटर पॉइंट निकालेंगे तो एलओटीएल आपका ये आता है 1850 के आसपास, तो फिर वो वहां तक गिर सकता है। क्लियर है? अब इसी चीज को अगर हम 1 आवर में करेंगे तो थोड़ा और आपको रिफाइन हो जाएगा। ये हो गया लेवल आपके और रिफाइन हो गए। और इसी चीज को आपको अगर आपको 30 मिनट में करोगे तो आपको गोल्ड को ट्रेड करने के लिए मैं लेवल बता देता हूं। ये है ऊपर का, नीचे का, नीचे का। अगर आपका ये हाई प्रोटेक्ट होता तो ये तो रिस्पेक्ट करेगा नहीं, कौन सा है ये है, बट इसके साथ एक लेवल ये भी है, और इसके साथ एक लेवल ये भी है, इसके साथ एक लेवल ये भी है। कितने हो गए? 1 2, ये टेस्टेड है, 3। क्लियर है? कितने आपके 3 लेवल हो गए ना। 3 लेवल अगर नियर बाई है, अगर मार्क करूं मैं तो आपका एक लेवल ये है अप्रोक्सीमेटली, और एक अप्रोक्सीमेटली ये है, तो एक लेवल आपका अप्रोक्सीमेटली ये है। क्लियर है? 3 लेवल अगर नियर बाई है तो इसको हम क्या बोलते हैं, लेवल ओवर the level. ठीक है, तो नॉर्मली प्राइस जब भी ड्रॉप होता है या फिर इंक्रीज होता है तो नियर बाई 3 लेवल होते हैं, तो प्राइस सेकंड से रिएक्ट करता है। बहुत सारे लोग अरे सपोर्ट है यहाँ पे, प्राइस रिस्पेक्ट नहीं किया, टूट गया, ठीक है, और सेकंड से रिस्पेक्ट करता है एंड थर्ड के नियर बाई का आपका एसएल होता है उसके नीचे का पॉजिटिव प्राइस एक्शन के बाद। इतना समझ में आता है? एंड जिस तरीके से अभी गोल्ड में धीरे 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 प्राइस एक्शन हो रहा है ना, ये कल की तरह ऐसा ना हो कि इवनिंग के अंदर वापस आपका नीचे।
तो अभी के लिए बाई तो भूल जाओ, जिसने ले लिया, और वो ले भी कैसे लेता, क्योंकि इसका लो ब्रेक हुआ है ना, या इसमें सस्टेन हुआ, अच्छे से जोन में आए नहीं, ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव प्राइस एक्शन हुआ तो आप यहाँ पे ले लेते हैं, वो ट्रेल चल रहा है आपका, वो रखे रखो। यहाँ पे एक देखो कि फॉलोअप सेलिंग होती है या फिर नो ट्रेडिंग जोन के अंदर फॉलोअप सेलिंग होती है, या फिर यहाँ पे बाइंग होती है, इसके बीच में ट्रेड करते रहो ऐसे, और उसके ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट पे ट्रेड करते रहो, सिंपल है। या आपका एनालिसिस ऐसा ही था या कुछ डिफरेंट था, बताओ?
सर थोड़ा थोड़ा डिफरेंट था सर।
थोड़ा डिफरेंट था, थोड़ा क्या डिफरेंट था?
Yes sir. Sir ये जैसे सर थोड़ा इसको बड़ा करेंगे तभी समझ समझ में आएगा सर।
बड़ा ही फुल बड़ा है।
सर एक मिनट।